बिहार में पंचायतों के लिए बहुत बड़ी बहाली निकलने जा रही है। बिहार स्तर पर सभी पंचायतों के लिए बहुत बड़ी एक बहाली निकलने जा रही है, जिसमें विभिन्न पद रखे गए हैं और तेरह हजार दो सौ सत्तर वैकेंसी निकलने जा रही है और इसी अप्रैल महीने में इस वैकेंसी को पूरा कर लिया जाएगा, बहाली कर लिया जाएगा, जिसमें पंचायत सचिव, इंजीनियर और अन्य पदों पर बहाली की जानी है। यानी पंचायतों में एक बड़ी वैकेंसी पंचायत में पदस्थापित करने के लिए कर्मचारियों की एक बड़ी बहाली पंचायतीराज विभाग ने, बिहार पंचायतीराज विभाग ने दोस्तों निकाली है। तो आप बिहारी हैं तो आपको इस खबर को देखनी चाहिए। बिल्कुल बिहारी वाले अंदाज में हम आपको बताते हैं कि क्या है पंचायतों से जुड़ी खबरें। अगर आप विद्यार्थी हैं तो हमारे चैनल को आपको देखना चाहिए, क्योंकि आप बिहारी हैं और बिहार की खबरें जानना चाहते हैं तो Magadh Samvaad को जरूर देखना चाहिए। और आपको बता दें कि विद्यार्थियों और पंचायतों के लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि पंचायतों के लिए पंचायतीराज विभाग ने, बिहार सरकार के पंचायतीराज विभाग ने एक बड़ी संख्या में बहाली निकालने का ऐलान किया है और इसे इसी महीने बहाली को पूर्ण भी कर लिया जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम गांव की सरकार, जिसमें हम बताते हैं कि गांव से जुड़ी क्या है खास खबरें, क्या है कहानियां। लेकिन इस खबर को जहां पंचायत गांव के लोगों को देखनी चाहिए, वही हमारे खास दोस्त विद्यार्थियों को भी देखनी चाहिए कि क्या है ये, ये बड़ी खबर। तो बड़ी खबर यह निकलकर सामने आ रही है कि अब पंचायतों का अपना इंजीनियर होगा, अन्य कर्मचारी होंगे और बहुत सारे पद पंचायत सचिव की खाली है। तो इसको लेकर बिहार पंचायतीराज विभाग ने तेरह हजार दो सौ सत्तर पदों पर जल्द बहाली करने जा रही है। दोस्तों हम बता दें कि इन तमाम चीज़ों पर आपके लिए हम ध्यान बनाए रखते हैं कि कौन सी खबर कब निकलने वाली है। आपको बता दें कि तीन हजार एक सौ इकसठ पंचायत सचिवों का चयन किया जाना है, इंजीनियरों को चयन किया जाना है, यानी कि भारी संख्या में तेरह हजार एक दो चार नहीं होता है, तेरह हजार आपको दो सौ सत्तर वैकेंसी सामने आने वाली है। आपको बता दें कि गांव में सात निश्चय के तहत दो महत्वपूर्ण विकास योजनाओं हर घर नल जल योजना और पक्की गली नली सफल क्रियान्वयन के बाद अब इनके मेंटेनेंस करने की होड़ मची हुई है, यानी बड़ी चुनौती बिहार सरकार के सामने है, पंचायत प्रतिनिधियों के सामने है। जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार के मुखिया, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कह दिया है कि अब कामों के साथ साथ उनके मेंटेनेंस पर भी बिल्कुल ध्यान रहेगा। ऐसा नहीं कि काम होता जाए और पीछे से बिगड़ता जाए। अब सरकार की मंशा बदली है और सोच बदली है। अब नई योजनाओं के क्रियान्वयन के साथ साथ पुरानी योजना योजनाओं का भी मेंटेनेंस किया जाएगा। आपको पूरी खबर हम विस्तार से बताएंगे, वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। और कहना है कि अगर अब तक हमारे आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर दोस्तों Subscribe कर दीजिएगा। आपको बता दें कि गांव में सात निश्चय के तहत दो महत्वपूर्ण विकास योजनाएं, हर घर नल जल और पक्की गली नाली के सफल क्रियान्वयन के बाद अब उनके मेंटेनेंस बड़ी चुनौती बनी हुई है। यह देखते हुए पंचायतीराज विभाग में ग्राम पंचायत से लेकर मुख्यालय तक बड़े पैमाने पर बहाली की प्रक्रिया शुरू है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग से चयन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद एक तीन हजार एक सौ इकसठ पंचायत सचिवों की अस्थायी नियुक्ति की प्रक्रिया इसी महीने विभाग शुरू करेगा। इससे पंचायत स्तर पर चलाए जा रहे विकास कार्यों का लेखा जोखा रखने और विकास राशि के खर्च में खर्च करने में भी आसानी होगी। बिहार पंचायती राज अभियंत्रण संघ संगठन के गठन की प्रक्रिया पूरी होने के करीब। इसके अंतर्गत विभाग में इंजीनियरिंग इंजीनियर संवर्ग के एक हज़ार तीन सौ चौदह पदों पर नियुक्ति होनी है। आपको बता दें कि विकास योजनाओं की अनवरत मॉनिटरिंग यानी कड़ी निगरानी के लिए जूनियर इंजीनियर से लेकर सुपरिटेंडेंट इंजीनियर के एक हज़ार अड़तालीस पद बनाए गए हैं। मुख्यालय स्तर पर सात पद और अड़तीस जिलों में काम करने के लिए एक हज़ार इकतालीस इंजीनियर इंजीनियरों के हैं। वहीं जिला स्तर पर अभियंत्रण संगठन कार्यालयों के संचालन के लिए तृतीय और चतुर्थीय वर्ग के कर्मियों के दो सौ छियासठ पद हैं। इंजीनियरों के पदों में असिस्टेंट इंजीनियर और एग्जीक्यूटिव इंजीनियरों का चयन बीपीएससी से और जूनियर इंजीनियरों का चयन बिहार तकनीकी सेवा आयोग से होना है। तृतीय और चतुर्थ वर्ग के कर्मियों के पद पर कर्मचारी चयन आयोग से भरे जाने हैं। पंचायत प्रखंड से लेकर प्रमंडल स्तर तक के क्षेत्र और क्षेत्रीय कार्यालय के संचालन के लिए आठ हज़ार सात सौ पंचानवे लिपिकों के नए पद सृजित किए जाएंगे। तो दोस्तों, पंचायत सेवक, इंजीनियर और कहा जा सकता है कि लिपिकों की बहाली पंचायतों में, पंचायतों के गांवों में सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किया जा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार सरकार की दो महत्वाकांक्षी योजना है, हर घर नल जल योजना और नली गली पक्कीकरण। इसको लेकर सुदृढ़ करने को लेकर पंचायतों में बड़ी संख्या में पद भरे जा रहे हैं और नियुक्ति की प्रक्रिया इसी महीने से शुरू होंगे। तो आप चाहते हैं इसमें भर्ती होना, इसमें अपना आवेदन देने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। तमाम चीज़ों को आपको जानकारी हम देंगे। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।